मेरी कहानी का शीर्षक है रसोई की एक अनोखी रात। रोज की तरह रिमी रात के खाने के बाद रसोई समेट कर वहाँ की बत्ती बंद करके अपने कमरे में चली गई। रात गहरी हो चुकी थी। पूरे घर में सन्नाटा पसरा था। इस सन्नाटे में अचानक धीरे धीरे कुछ खुसुर फुसुर की आवाज़ आने लगी, जिसका केंद्र रसोई घर था। अरे ओ टमाटर भैया, तनिक उछल कर बत्ती तो जला दो, मुझे अंधेरे से डर लगता है, लौकी ने धीमी आवाज़ में कहा। चल हट, मैंने कल ही बत्ती जलाई थी, टमाटर ने अकड़ते हुए जवाब दिया। अरे लौकी बहन, तू तो इंसानों को ढेर सारी ताकत देने के लिए मशहूर है, फिर भी तुझे डर लगता है, गोभी ने हँसते हुए कहा। उसकी हँसी में आलू, प्याज, टमाटर, बैगन, भिंडी भी शामिल हो गए। इस तरह अपना मज़ाक बनते हुए देखकर लौकी ने मुँह बिचकाते हुए कहा हाँ हाँ उड़ा लो सब मेरा मज़ाक। अभी जब अंधेरे का फ़ायदा उठाकर कोई बदमाश चूहा आकर तुम सबको छेड़ेगा ना, तब मेरे पास रोते मत आना। ओई माँ, मुझे तो चूहे से बहुत डर लगता है। बैगन बाबू, तुम बत्ती के करीब हो, जरा हौले से बटन दबा दो ना, भिंडी ने इटला कर कहा। बैगन ने उसे झिटकते हुए कहा, चल हट परे, तुझे पता भी है मैं सब्जियों का राजा हूँ और फिर तेरी मेरी जोड़ी कभी नहीं जमी तो मेरे आगे तेरी बात कैसे जमेगी? ओफो, तुम सब भी ना, बस मौका मिला नहीं कि बहस शुरू, मूली दीदी ने कहा और अपने हरे भरे पत्तलों के आंचलों को लहराते हुई बत्ती जलाने चल पड़ी। रोशनी होते ही लौकी और भिंडी ने मूली को धन्यवाद कहा और बाकी सब्जियों की तरफ़ देखकर मुँह बिचका दिया। ये मूली भी ना अपने सफ़ेद रंग की आड़ में बड़ी शांति दूत बनी फिरती है, आलू ने गुस्से से कहा, जबकि वातावरण में सबसे ज़्यादा अशांति इसके पराठे ही फैलाते छी, टमाटर ने गाजर के हाथ पर ताली मारते हुए कहा। उसकी इस बात पर सभी सब्ज़ियाँ ठठा कर हंस पड़ी। मूली ने चिढ़कर कहा हाँ हाँ उड़ा लो सब मेरा मिलके मज़ाक, मेरे गुणों से और मेरी प्रसिद्धि से तुम सब जलते हो ना, इसीलिए। अभी सब्जियों की बहस और मस्ती मज़ाक चल ही रही थी कि बर्तनों के खेमे में हलचल हुई। किस बदमाश ने बत्ती जलाई? अभी अभी तो काम से फुर्सत पाकर मैं आराम कर रहा था। तवा घुर्राया। कढ़ाई ने मूली की तरफ़ इशारा करते हुए कहा, तवा भाई, इस बदमाश मूली ने अपने साथियों के उकसाने पर यह हरकत की है। अरे दादा, आप भी किस जलकुकड़ी की बातों में आ रहे हो? खुद तो जल जल कर काली हो गई है, फिर भी सबके बीच आग लगाती रहती है, कुकर ने कहते हुए बुरा सा मुँह बनाया। कुकर की बात पर कढ़ाई गुस्से से पैर पटकते हुए बोली हाँ हाँ इसलिए तू दिन दिन रात इस कलूटी को देखकर सीटी मारता है, अव्वारा कहीं का। तुम सब ना आपस में ही लड़ते रहो, जैसे इंसान लड़ते हैं धर्म और जाति के नाम पर, न्याय के लिए नहीं लड़ते। पतीले ने अंगड़ाई लेते हुए कहा। उसकी बात सुनकर बाकी बर्तनों ने भी हामी भरी और कहा हाँ हाँ पतीले भाई की बात सही है, हमें इंसान नहीं बनना, चलो एकजुट होकर दुश्मनों से लड़ें। तवा उठकर खड़ा हो गया और सभी बर्तनों को साथ लेकर सब्जियों के पास पहुँच गया। बर्तनों का कहना था वो सारा दिन काम करते हैं, इसलिए अब बत्ती बुझाकर आराम करना है उन्हें, और सब्जियों का कहना है कि उन्हें अंधेरे में चूहे सताते हैं, इसलिए बत्ती तो जलती ही रहेगी। बर्तनों की तरफ़ से जवाब देता हुआ पतीला बोला, याद रखो अरे ओ सब्जियों, हमारी सहायता से ही तुम्हें वो रंग रूप और स्वाद मिलता है जिन पर तुम इतराती फिरती हो।
अच्छा अगर हम पकने के लिए मौजूद ही नहीं होंगे तो तुम्हारा इस्तेमाल कौन करेगा? बोलो बोलो। सब्जियों की तरफ़ से पालक ने कहा। दोनों तरफ़ से सभी बारी बारी अपने तर्क रखते हुए स्वयं के खेमे को बड़ा साबित करने में लगे हुए थे कि तभी उन सबके कानों में रोने की आवाज़ पहुँची। सबने आवाज़ की दिशा में देखा तो पाया एक कोने में पड़े हुए जूठे बर्तनों के ढेर से ये आवाज़ आ रही है। सभी बर्तन और सब्ज़ियाँ हैरान परेशान से उन बर्तनों के पास पहुँचे और पूछने लगे, क्या हुआ आप सबको? आप सब यूँ क्यों रो रहे हो? देखो ना भाइयों, बहनों, इंसानों की कमज़ोरी की कोई हद ही नहीं है। रात भर हमें इस गंदगी में सड़ने के लिए छोड़ देते हैं। कितनी बदबू आती है हमसे। जब तक मालकिन की काम वाली नहीं आती, हम ऐसे ही पड़े रहेंगे। उन गंदे बर्तनों ने कहा। उनकी बात सुनकर कुछ सब्ज़ियाँ बोली हाँ बहन, हमें जब शाम में बाज़ार से घर लाया गया तब हम बड़ी खुश थी कि हमारी साफ़ सफ़ाई होगी और धूल मिट्टी से आज़ादी मिलेगी, लेकिन हमें भी काम वाली के इंतज़ार में छोड़ दिया गया है। लेकिन उनमें से कुछ बर्तन और सब्ज़ियाँ अपनी मालकिन का पक्ष लेते हुए बोलने लगे, अरे मालकिन बेचारी का भी तो सोचो, पहले की हमारी मालकिनें बस घर में ही रहती थी, पर इस बेचारी को तो घर को देखना पड़ता, बाहर दफ्तर भी। प्रतियोगिता के इस दौर में दोनों पति पत्नी को कमाना भी तो ज़रूरी है, वरना हमारी खरीदारी कैसे होगी कैसे? इसलिए काम वाली पर निर्भरता मजबूरी है बेचारी की। हाँ भाइयों, ये बात तो सही है, सब एक स्वर में बोले। अच्छा पर मेरी एक बात सुनो सब लोग, लौकी ने हाथ उठाते हुए बोला, पहले के मुकाबले कितने बढ़िया बढ़िया बर्तन हमारा साथ देने के लिए यहाँ मौजूद हैं, लेकिन क्या अब हम सब में वो पहले वाला स्वाद रह गया है? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, सभी लौकी से सहमत थे। ये सब इन इंसानों की कामचोरी का ही नतीजा है। एक कोने में उपेक्षित पड़े हुए सिल बट्टे लोटे ने चुप्पी तोड़ते हुए कहा, बटन दबा और मसाला तैयार। गर्मी से बचने के लिए सब्जियों फलों में ढेर सारी दवा डाल दो, खूबसूरत कच्ची सब्जियाँ फल वक्त पर खेतों में तैयार। गर्मी से बचने के लिए पेड़ नहीं लगाएँगे, एसी का बटन दबाएँगे। जरा सी दूर जाने के लिए भी साइकिल नहीं चलाएँगे, कार और मोटरसाइकिल के धौंस जमाएँगे। फिर कहेंगे प्रदूषण बढ़ रहा है, मटके का पानी नहीं, सबको फ्रिज का ही पानी चाहिए। और रोना ये कि ओजोन परत की हालत बिगड़ रही है। सबने बारी बारी से अपनी बातें कही और जी भर के मन की भड़ास निकाली। हँसी मज़ाक की बातों के अचानक गंभीर रुख लेने से कुछ सब्जियाँ और बर्तन चिंतित हो उठे। माहौल को फिर से खुशनुमा बनाने के लिए टमाटर ने उछलकर गंदे बर्तनों के ढेर के पास मौजूद नल को खोल दिया और कहा, लो दोस्तों, अब तुम्हारी सारी गंदगी बह जाएगी और बदबू नहीं आएगी। जब एक बड़े कटोरे नुमा बर्तन में कुछ साफ पानी भर गया, तब गंदी सब्जियों को सबने मिलकर एक एक करके उसमें डुबकी लगा दी और हंसने लगे।
अपनी खुशी अपने हाथ, आओ मिलकर गाएँ ये गान। इंसानों को मुबारक हो तनाव वाला जीवन, हम रहे हँसते हंसाते मिलजुल कर। मटर की सुरीले गीत को सुनकर कुकर ने सीटी बजाई और इस बार इस सीटी पर कढ़ाई भी मुस्कुराई। आखिर मिलजुल कर हुआ ये फैसला, आधी रात तक रहेगी बत्ती जली, फिर मालकिन के जगने से पहले दिया जाएगा उसे बुझा, और जो आया कोई चूहा शैतान मिलजुल कर कर दिया जाएगा उसे भी परेशान। सब्जियों और बर्तनों की बातों में कब सुबह हो गई किसी को पता ही नहीं चला। रिमी को अचानक लगा जैसे रसोई में कुछ हलचल हो रही है, लेकिन उसके वहाँ पहुँचने से पहले ही सभी बर्तन और सब्जियाँ बत्ती बंद करके अपनी अपनी जगह ले चुके थे। जूठे बर्तनों में पानी और धुली हुई सब्जियों को देखकर रिमी हैरान हुई। फिर उसने सोचा शायद उसके पति ने ये किया होगा ताकि सुबह जल्दी निपट जाए काम, और मुस्कुराती हुई वापस कमरे में चली गई। उसके जाते ही सभी बर्तन और सब्जियाँ एक दूसरे की तरफ देखकर खिलखिला पड़े।